नमस्कार, इस वक्त हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं करनाल के मानव सेवा संघ से और जिस शख्स की आप तस्वीर हमारे स्क्रीन में देख रही हैं, इनका नाम है हरित ऋषि विजयपाल बघेल, जो कि पोरबंदर से लेकर कुरुक्षेत्र तक एक मुहिम चलाए हुए हैं। आपको बताना चाहेंगे कि इनका एक सपना है, ग्लोबल ग्रीन पीस मिशन से ये जुड़े हुए हैं और ग्रीन वॉल ऑफ इंडिया को लेकर पिछले काफ़ी सालों से मेहनत किए हुए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी कई बार मिल चुके हैं और इनके सपने को साकार भी इनकी पूरी मैं कहना चाहूँगा कि हिम्मत भी है, हौसला भी है और कहीं ना कहीं इनके साथ इस मिशन में काफ़ी लोग भी जुड़े हुए हैं और इनका यही कहना है कि जो इनका मिशन है वो पूर्ण हो। इनसे बात करना चाहेंगे कि आखिरकार इनका सपना क्या है, क्या कुछ कहना चाहेंगे सर इस विषय में?
पूरी दुनिया ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज से चिंतित है। आ, हमारा देश जहाँ प्रकृति की सबसे बड़ी कृपा है वहाँ भी इन्वायरमेंटल इमरजेंसी लगाया जा रहा है। यहाँ सांस का अकाल पड़ रहा है और सांस बनाने का कोई कारखाना नहीं होता है। सांस केवल पेड़ से ही बनती है। पेड़ कम हो रहे हैं, सांस कम हो रही है। सांस को बढ़ाने के लिए हमारा लगाना, पेड़ लगाना, पेड़ बचाना, ये एक बचपन से ही एक अभियान रहा है। अभी देश की जो हालात बने थे पर्यावरण आपातकाल की, उसको देखते हुए हमने यूएन को एक प्रस्ताव दिया था कि भारत में एक ग्रीन वॉल ऑफ इंडिया बनाई जाए। ग्रीन वॉल ऑफ इंडिया बनाए जाने का प्रस्ताव यूएन ने कंसिडर किया और भारत सरकार से कहा कि भारत सरकार को इस पर काम करना चाहिए। भारत सरकार भी सहमत हो गई और भारत सरकार ने पोरबंदर से लेकर कुरुक्षेत्र तक तो नहीं, पानीपत तक सहमति दे दी कि हम 1400 किलोमीटर ग्रीन वॉल बनाएंगे। हमारा कहना है कि अरब सागर से हिमालय की तलहटी, शिवालिक की पहाड़ियों तक इसको एक ग्रीन कॉरिडोर के रूप में, ग्रीन बैरियर के रूप में बनाया जाए, क्योंकि जो पश्चिमी विक्षोभ की हवाएं, उनका जो दबाव होता है, उसके साथ जो धूल आती है, धूल की कण आते हैं, जो हमारे पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन की मात्रा बढ़ाते हैं, गैस चैम्बर बनाते हैं, उसको रोकने का काम जैसे अब तक अरावली पर्वतमाला करती रही थी, लेकिन पर अरावली अपने अस्तित्व के लिए भी जूझ रही है। आ, उसके अस्तित्व को बचाने के लिए हमने 11 दिसंबर यानी कि विश्व पर्वत दिवस के दिन ग्रीन वॉल ऑफ इंडिया का भूमि पूजन किया और वो भी पोरबंदर में गांधी जी के जन्मस्थल कीर्ति मंदिर में हमने राष्ट्रीय वृक्ष बरगद का रोपण करके भूमि पूजन किया। सौ दिन का हमारा पाँच करोड़ी हरित पग यात्रा हमने शुरू की। सौ दिन में हमको 1600 किलोमीटर कुरुक्षेत्र तक जाना हमारा तय हुआ। सौ पड़ाव रहे। चार राज्य गुजरात, राजस्थान, दिल्ली और हरियाणा के 28 ज़िलों से हम इस पूरी यात्रा को जो जैव विविधता को देखा, वहाँ के इकोसिस्टम को देखा, वहाँ की पर्यावरण की जो स्थिति है उसको देखा तो उससे हमको लगा कि ग्रीन वाल बहुत ज़रूरी है और जीवन रेखा के रूप में हमारे देश का काम करेगी और वो बनने जा रही है। दस साल का टाइम सरकार ने कहा है कि दस साल में 2030 तक ग्रीन वॉल ऑफ इंडिया तैयार हो जाएगा।
चार राज्यों को आपने भ्रमण किया है तो सबसे ज़्यादा हरित क्रांति को लेकर जो है किस राज्य में आपको कमियां खली दिखी?
आ, क्योंकि हमारा अभी जो मूल उद्देश्य है ग्रीन वाल को हमने टारगेट किया है और ग्रीन वाल जो ज़्यादा एरिया जो कवर करने वाला है वो राजस्थान का पार्ट है। राजस्थान में रेगिस्तान बढ़ रहा है और गुजरात में भी भुज में पूरा डेजर्टिफिकेशन बढ़ रहा है। ये दोनों रुकेंगे तो इस साइड का पूर्व की साइड का अपने आप पर्यावरण ठीक हो जाएगा। तो उसके बाद हम दिल्ली आए। दिल्ली तो कंक्रीट का जंगल हो ही गया है। उसके बाद हरियाणा हरियाणा के दो ज़िले रेवाड़ी और गुड़गांव जो अरावली पे बसे हैं। वहाँ की हालत, क्योंकि अरावली को पूरी तरह से खोद डाला गया है, उसकी भी चिंता है। और जैसे जैसे हम कुरुक्षेत्र और हिमालय तक की बात करते हैं, इधर आके सोनीपत और पानीपत, करनाल और कुरुक्षेत्र से आगे वाला इलाका है, ये एक मैदानी इलाका है। यहाँ उस तरह की दिक्कत नहीं है जैसी कि रेवाड़ी और गुड़गांव में है।
तो आपको लगता है कि आज पेड़ों की जो अंधाधुंध कटाई हो रही है इसके पीछे सरकार जिम्मेवार है?
आ, बिल्कुल, सरकार विकास के नाम पे आ, जो पेड़ काटने का काम करती है उसका हम पूरी तरह से विरोध करते हैं। और हमने एनजीटी में भी इनके खिलाफ केस, एक पिटीशन फाइल की थी जिस पे जुर्माना और और विधि संगत कार्रवाई हुई। अब पेड़ कटना नहीं चाहिए, ये सरकार से भी हमारा कहना है कि पेड़ अगर कटता है तो देश का विकास अवरुद्ध होता है। केवल जंगल के का कंक्रीट के जंगल हमको खड़े नहीं करने, हमको ना सांस के लिए हरियाली जिंदा रखनी है।
वृक्ष दिवस को लेकर क्या कुछ कहना चाहेंगे?
आ, हमने यूएन को एक प्रस्ताव पिछले साल दिया था कि दुनिया में वर्ल्ड इम्पोर्टेंस के हर दिन किसी न किसी उसका मनाया जाता रहा है, लेकिन वृक्ष दिवस के रूप में कोई दिन अभी ऐसा निश्चित नहीं हुआ है। हमने मांग की थी कि तेईस अगस्त को जो भारत में तीन सौ तिरसठ बिश्नोई परिवार के माता अमृता देवी के नेतृत्व में तीन सौ तिरसठ लोगों ने जो बलिदान दिया था, उस बलिदान की स्मृति में ही पूरी दुनिया वृक्ष दिवस के रूप में तेईस अगस्त को मनाए। ये हमारा प्रस्ताव यूएन में विचाराधीन है।
तो आपने देखा ऋषि राज जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और आज ये करनाल पहुंचे हैं। इनकी जो यात्रा है पोरबंदर से लेकर कुरुक्षेत्र तक की इनकी यात्रा थी और बहुत सा इन्होंने भ्रमण किया, काफ़ी लोगों से मिले, सरकारी अधिकारियों से मिले और कहीं ना कहीं जो ग्रीन वॉल बनाने की जो बात है, अब देखने वाली बात है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बात को लेकर कितना चिंतित हो गए, क्या वास्तव में ग्रीन वॉल जो है वो बन पाए।